हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं मिथिलेश कुमार और आपका स्वागत करता हूं Udit Pharmacy के यूट्यूब चैनल पर। तो कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूं अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। आज के इस वीडियो लेक्चर में मैं आपको Pharmaceutics का एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक करवाने वाला हूं, hammer mill and ball mill. जी हाँ, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। कहीं भी आप किसी टीचर से पढ़ रहे होंगे तो वो आपको जरूर गाइड किए होंगे कि बेटा Pharmaceutics में Hammer Mill और Ball mill जरूर पढ़ के जाना, इस दोनों में से कोई एक पेपर में आ जाता है, ठीक है। और जी बिल्कुल सही गाइड किया, और मैं आपको यहाँ पर एकदम रटवा दूंगा, एकदम Hammer Mill और Ball mill दिमाग में सेट हो जाएगा। बस शर्त इतना रहेगा कि आप नूनू बाबू सोना और ये जो फरवरी का महीना चल रहा है डेविएशन है, इसको साइड रखिए और मेरे साथ जुड़िए। मात्र अगले 15 से 20 मिनट तक गारंटी एकदम देता हूं कि आपको Hammer Mill और Ball mill दिमाग में सेट कर दूंगा एकदम हर एक चीज, चाहे इसका वर्किंग प्रिंसिपल हो, कंस्ट्रक्शन हो, पार्ट्स हो या फिर एडवांटेज डिसएडवांटेज एप्लीकेशन। क्योंकि जब भी क्वेश्चन पूछा जाता है ज्यादातर ये लॉन्ग क्वेश्चन में पूछे जाते हैं और इसी दोनों टॉपिक से एमसीक्यू भी बनते हैं। तो सारे एमसीक्यू के टाइप्स भी बता दूंगा, किस टाइप से एमसीक्यू बनेंगे, और लॉन्ग क्वेश्चन आएगा तो वाकई आप लिख लेंगे आराम से, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बहुत अच्छे तरीके से, ओके। लेकिन स्टार्ट करने से पहले आप सभी लोगों को बता दें कि आप लोग जो वीडियो के नीचे कमेंट करते हैं कि सर डेली वीडियो डाला करिए और पूरा सिलेबस पढ़ा दीजिए, तो बिल्कुल पूरा सिलेबस मैं लाइव आकर पढ़ा रहा हूं, लेकिन वो Udit Pharmacy के ऐप पर है और डेली लाइव क्लासेस चलती है साढ़े आठ से दस बजे रात तक आपको Udit Pharmacy ऐप पर, और मैं पढ़ाता हूं वहां पर, और वसीम सर मिलकर के आपको बहुत अच्छे तरीके से तैयारी करवा रहे हैं। तो लाइव क्लासेस ज्वाइन करना बिल्कुल ना भूलें। यदि आपको समझने में फार्मेसी में अभी तक इंटरेस्ट नहीं आया तो मैं जरूर आपका इंटरेस्ट जगा दूंगा, ठीक है। चलिए तो स्टार्ट करते हैं, और जो भी कोर्सेज से रिलेटेड जानकारी है वो वीडियो के लास्ट में दूंगा, ठीक है। चलिए तो हम लोगों का सबसे पहले टॉपिक का नाम आप unit operation देख रहे होंगे, ऊपर में बड़ा सा unit operation लिखे हुए हैं। तो देखिए Pharmaceutics का जो चैप्टर 4 है और चैप्टर 5 है, unit operation chapter 4 है और चैप्टर 5 आपका डोजेस फॉर्म है। तो ये चैप्टर 4 और 5 बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसी से मेजर क्वेश्चन बनते हैं। तो ये चैप्टर नंबर 4 का ही टॉपिक है, ठीक है। तो ये unit operation होता क्या है, जैसे सिलेबस आप देखेंगे जो कि पीसीआई के द्वारा दिया गया है, तो unit operation एक्चुअली है क्या? तो unit operation ही क्या कहलाता है, फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग। फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग कहने का मतलब हुआ कि नॉर्मल सा जैसे कि साइज रिडक्शन इसी के अंदर पढ़ते हैं, साइज सेपरेशन पढ़ते हैं। देखिए किसी प्रकार का फिजिकल या केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन जो होता है वो unit operation या फार्मास्यूटिकल इंजीनियरिंग कहलाता है। जैसे क्या, जैसे कि आपका साइज रिडक्शन करवाना, उसके लिए कौन कौन सी मशीनरीज, कौन कौन सी आपकी मिल्स यूज होती हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में, वो पढ़ना है। फिर साइज सेपरेशन के बारे में, फिर मिक्सिंग के बारे में, फिर फिल्ट्रेशन के बारे में, ड्राइंग के बारे में, एक्सट्रैक्शन के बारे में, यह सारी चीजें आपको पढ़ना है। तो हमारा जो मेजर टॉपिक है इस चैप्टर के अंदर साइज रिडक्शन है, और इसी साइज रिडक्शन करने के लिए दो मिल्स का आपके सिलेबस में दिया हुआ है, Hammer Mill और Ball mill, ये दोनों यहाँ पर पढ़ना है। तो पहले तो आप समझिए कि ये साइज रिडक्शन क्या होता है। कई बार शॉर्ट क्वेश्चन में आपसे पूछ लेगा कि ये साइज रिडक्शन क्या होता है बाबू बताओ, या फिर आप वाइवा वगैरह देंगे तो वो भी पूछ लेगा। तो नॉर्मल सी प्रोसेस है, नाम से पता चल रहा होगा साइज आकार और रिडक्शन मतलब घटाना, रिड्यूस करना। तो आकार में परिवर्तन यानी आकार को घटा देना। जैसे एक बड़ा सा है पत्थर, बड़ा सा है मान लीजिए पत्थर या कुछ भी हो, उसको हैमर से मार के चूर दीजिए, मार के मारा थूर दिए, है ना, तो ये क्या हुआ, छोटे छोटे टुकड़ा में बदल गया, तो साइज रिड्यूस हो गया। तो एक तरीके से आम भाषा में आप समझिए कि साइज को छोटा करना, साइज को घटाना अलग अलग तरीके से, वही कहलाता है साइज रिडक्शन। तो चलिए पढ़ते हैं क्या है। कह रहा है it is the process, it is the process of reducing large solid unit mass, large solid unit mass into small unit masses. इसको बहुत सारे छोटे छोटे टुकड़ों में बदल देंगे तो उसको हम लोग क्या कह देंगे, साइज रिडक्शन कह देंगे, ठीक है। This is also known as comminution and grinding, इसी को हम लोग कम्युनिशन एंड ग्राइंडिंग भी कहते हैं। यानी कि बड़े से लार्ज सॉलिड यूनिट मास को आप छोटे यूनिट मासेस में कन्वर्ट कर देते हैं, वही साइज रिडक्शन कहलाता है। और when the particle size of solid is reduced by mechanical means, यानी आप में किसी उसके ऊपर किसी प्रकार का यांत्रिक विधि अपना रहे हैं, यानी कि फिजिकल फोर्स लगा रहे हैं, उससे हो रहा है, तो उस प्रोसेस को माइलिंग कहते हैं। तो माइलिंग भी एक प्रकार का साइज रिडक्शन ही है, जिसमें मैकेनिकल के कारण, यांत्रिक विधि के कारण होता है। यानी कि हैमर से जैसे मार के तोड़ रहे हैं तो ये हो गया मैकेनिकल, इसी कारण से इसको माइलिंग भी कह सकते हैं। तो साइज रिडक्शन को कम्युनिशन एंड ग्राइंडिंग भी कहते हैं। और यही चीजें माइलिंग तब कहला जाती है, जैसे मैं क्या बोला कि फिजिकल और केमिकल ट्रांसफॉर्मेशन, तो फिजिकल तरीके से होगा तो वही चीजें माइलिंग कहला जाएगी, ठीक है। चलिए, तो आगे जब माइलिंग वर्ड यूज होगा तो कंफ्यूज मत होइएगा, माइलिंग मतलब हो गया साइज रिड्यूस करना, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, आगे क्या है आपका देख लीजिए। तो कह रहा है कि common size reduction mills used in pharmaceutical industry are, जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज होती हैं। अब क्या होती है इंडस्ट्री, जहां दवाएं बनती हैं, जहां पर आपका अपने अलग अलग सुने होंगे सन फार्मा, मैनकाइंड, अल्केम, है ना, ये सारी चीजें हैं, डॉक्टर मॉर्फिन, तो ये सारे जो आपके हैं फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्रीज हैं। तो यहाँ पर जो दवाओं को बनाने के लिए जो भी चीजें इंडस्ट्रीज में, मिल्स में यूज की जाती हैं साइज रिड्यूस करने के लिए, वो आपको देखना है। कौन कौन सा है, Hammer Mill यूज किया जाता है, Ball mill यूज किया जाता है, फ्लूइड एनर्जी मिल यूज किया जाता है, डिसइंटीग्रेटर यूज किया जाता है। लेकिन डिटेल में आपको पढ़ना कौन सा है, Hammer Mill और Ball mill, ठीक है। सिर्फ कौन सा, Hammer Mill और Ball mill. क्यों? क्योंकि ये सिलेबस में आपको इसी दोनों को डिटेल में दिया है। लेकिन आप दो चार को नाम याद रखिएगा कि फ्लूइड एनर्जी मिल भी है और डिसइंटीग्रेटर भी साइज रिडक्शन का ही काम करता है। एमसीक्यू में पूछ देगा कि साइज रिडक्शन के लिए कौन सा काम करता है, इस चारों में से कोई भी ऑप्शन में मिले तो उसको टिक कर दीजिएगा, ठीक है। ये देखिए आपका Hammer Mill का इमेज है, ये Ball mill का इमेज है। अभी कुछ भी नहीं समझ में आ रहा होगा, बस इतना से समझ जाइए। Hammer Mill में हैमर लगा होता है, हैमर मैंने मार हथौड़ी, सुने ना हथौड़ी, है ना। और बॉल में, बॉल मतलब गेंदा, अरे भाई बच्चा में गुल्ली खेलते थे कंचा, तो उस टाइप का गुल्ली गुल्ली यानी कि गेंद गेंद लगा रहता है, तो गे, गेंद के कारण होता है यहाँ पर, तो Ball mill हो गया। इतना समझिए बस। अब बात कर लेते हैं क्या हम लोग Hammer Mill, है ना।
आज हम लोग डिटेल में Hammer Mill पढ़ेंगे, नेक्स्ट लेक्चर में आपको Ball mill पढ़ेंगे, ठीक है। और एकदम थ्री डी एनिमेशन के साथ लाइव क्लासेस में पढ़ाया जा रहा है, है ना, पूरा चीजें। तो जरूर आइए वहां पर, और वहां पर आपको सारा सिलेबस को एक बार नहीं, दो से तीन बार मैं रिवाइज करवा दूंगा, यकीन मानिए, ठीक है। लेकिन अभी जो समझ रहे हैं वो समझिए। Hammer Mill, Hammer Mill मैं बता रहा हूं, हैमर वर्ड मतलब क्या, हथौड़ा। हथौड़ा के द्वारा यहाँ पर प्रहार किया जाता है जिससे छूट जाता है, ठीक है, जिससे ये क्या होता है, टूट जाता है, है ना। तो वही चीजें बोल रहा है। It is a type of mill, एक प्रकार का मिल है, in which large material is crushed into smaller ones. Large material को छोटे में तब्दील कर दिया जाता है। ये बताइए Hammer Mill कैसे काम करता है। जैसे एक एनिमेशन मैंने लिया है, देखिए यहाँ पर आपको दिख रहा होगा, ये इस प्रकार से रोटेट हो रहा है, है ना। तो ये आपका क्या कहलाता है, ये जो बीच में है ये आपका शाफ्ट कहलाता है, रोटेटिंग शाफ्ट, और ये इस प्रकार से घूमते रहता है, ठीक है, काफी स्पीड घूमता है। आगे स्पीड का आपको मैं बताऊंगा कि क्या इसका आरपीएम होता है, यानी कि रिवॉल्यूशन पर मिनट होता है, ठीक है। ये देखिए इसको हॉपर कहते हैं, हॉपर कहते हैं इस एरिया को, हॉपर। देखिए एक्चुअली बाहर से ऐसा दिखता है, अंदर से ये एनिमेशन के थ्रू आपको समझाया जा रहा है ये हॉपर है। हॉपर से आप फीड डालते हैं, फीड का मतलब जिस चीज का आपको साइज छोटा करना है। देखिए ये बड़ा बड़ा जा रहा है अंदर में, और ये यहाँ पर हथौड़ा लगा हुआ है, ये जो लगा हुआ है ये इस तरीके से दिख रहा होगा, जो घूम रहा है, ये जो घूम रहा है आपका, ये क्या है, हथौड़ा है एक्चुअली। क्या है, हथौड़ा यानी हैमर। और हैमर से जब वो टकराता है, हैमर से जब वो टकराता है तो क्या हो जाता है, वो पार्टिकल साइज छोटा होते जाता है। और नीचे स्क्रीन दिख रहा होगा, देखिए नीचे स्क्रीन दिख रहा होगा, छेद छेद दिख रहा है ना, उस स्क्रीनिंग के थ्रू यहाँ पर प्रोडक्ट क्या हो जाता है, नीचे रिसीवर में हम लोग कलेक्ट कर लेते हैं, या रिसीवर लगा होता है जिसमें वो प्रोडक्ट कलेक्ट कर लेते हैं, यानी कि बड़ा प्रोडक्ट को जो बड़ा फीड था उसको हम लोग छोटे छोटे में कन्वर्ट कर लिए। तो एक्चुअली ये Hammer Mill काम क्या कर रहा है, हथौड़ा घूम रहा है लगातार, किससे, ये रोटेटिंग शाफ्ट बीच में लगा हुआ है, इसे शाफ्ट के, इसी शाफ्ट के कारण वो हथौड़ा घूमते रहता है, उससे पत्थर टकराता है। तो इसीलिए कहा जाता है ना, पत्थर टकराना यानी इंपैक्ट लगता है। तो पूछता है लोग कि Hammer Mill किस प्रिंसिपल पे काम करता है, तो इंपैक्ट के प्रिंसिपल। इंपैक्ट मतलब जानते हैं ना, मार हथौड़ा जो जोर से मारते हैं ना, तो ये जो पड़ रहा है क्या हो रहा है, इंपैक्ट पड़ रहा है। तो वही चीज हो रहा है कि हथौड़ी से जो लग रहा है ना, यानी कि हैमर से जो चोट लग रहा है उस पत्थर पर, या फिर पत्थर हो चाहे कोई भी सब्सटेंस हो, तो उस पर इंपैक्ट लगने के कारण टूट रहा है। तो पूछेगा कि कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है, तो बताइए कौन से प्रिंसिपल पे काम करता है, तो आपका इंपैक्ट प्रिंसिपल पे काम करता है, प्रिंसिपल ऑफ इंपैक्ट, ठीक है। तो वही चीजें बाहर से ऐसा दिखता है, बाहर से मेटल की बॉडी से कवर्ड होता है। जैसे देखिए यहाँ पर रोटेटिंग शाफ्ट है, है ना, ये तो एनिमेशन है, ये रियल टाइप का ऐसा कुछ होता है। यहाँ पर देखिए आपको हैमर्स दिख रहे होंगे, ये चारों बगल से हैमर्स लगा होता है और ये चारों बगल से घूमते रहता है। ऊपर से आप प्रोडक्ट को डालते हैं जो भी आपको छोटा करना है साइज, और नीचे से आपका वो चीजें रिसीवर में कलेक्ट होते चलता है, ठीक है। अब चलिए थ्योरेटिकली पढ़ते हैं। कह रहा है प्रिंसिपल क्या है, प्रिंसिपल सबसे पहले लिखना पड़ेगा कि इसका क्या प्रिंसिपल है।
तो it operates, it operates on the principle of impact. मैंने बताया ना, इंपैक्ट के प्रिंसिपल पर काम करता है। इंपैक्ट मतलब जोर से चोट लगना एक तरीके से होता है ना, तो इंपैक्ट के प्रिंसिपल पर काम करता है। बिटवीन रैपिडली मूविंग हैमर्स, मैं बोल तो रहा था कि देखिए रैपिडली मूविंग, रैपिडली मतलब तेजी से घूमते रहता है, है ना, तेजी से घूमते रहता है। माउंटेड ऑन रोटर, रोटर पर माउंटेड होता है हैमर है। देखिए ये रोटर है, ये रोटर है और इसके ऊपर क्या लगा हुआ है, मोटर लगा हुआ है, ये हैमर लगा हुआ है। तो ये बोल रहा है हैमर्स माउंटेड ऑन रोटर, जो हैमर्स होता है हथौड़ा किस पर माउंटेड होता है, रोटर पर, एंड स्टेशनरी पाउडर मटेरियल, और उससे क्या होता है, नीचे पाउडर मटेरियल मिलते जाता है। पाउडर मतलब क्या होगा, कोई भी सॉलिड मास है उसको छोटे छोटे टुकड़ा में बदल दीजिए तो पाउडर हो गया, है ना। तो प्रिंसिपल आप समझ गए, जी हाँ। उसके बाद हम लोग पढ़ लेते हैं क्या इसके पार्ट्स। देखिए मैं इजी डायग्राम आपको दिखा दिया, चाहता तो मैं गूगल से बहुत टेक्निकल डायग्राम ले लेता, बहुत अच्छा वाला, लेकिन आपको एग्जाम में बनाना कैसे है, तो एग्जाम में बनाने के लिए आप समझिए कि it consist of a metal casing. Casing मतलब समझते हैं, मोबाइल का कवरिंग को केस कहा जाता है, पता है ना, बैक कवर को केस कहते हैं। तो इसका भी मेटल का केसिंग होता है। मेटल केसिंग मतलब समझ रहे हैं ना, मेटल का एकदम मजबूत सा केसिंग होता है, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा, ये जो मेटल की केसिंग लगी होती है, ये देखिए मेटल की केसिंग है ना, वही चीजें हैं, मेटल की केसिंग होती है। एनक्लोजिंग अ सेंट्रल शाफ्ट, बीच में जो लगा होता है उसको शाफ्ट कहते हैं, ये शाफ्ट बीच में जो लगा होता है उसको क्या कहते हैं, शाफ्ट होता है। और यहाँ पर ये चीजें रोटेट होते रहती है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर एक मोटर लगा होता है। तो ये बोल रहा है कि एक सेंट्रल शाफ्ट होता है to which four और मोर स्विंगिंग हैमर्स आर अटैच्ड, और इसी शाफ्ट से चार या चार से ज्यादा, ऑन एन एवरेज चार से छह गो होता है यहाँ पर हैमर, चार या चार से ज्यादा आपका स्विंगिंग हैमर, स्विंगिंग हैमर मतलब जो कि रोटेट होने वाला है, है ना, तो स्विंगिंग हैमर अटैच्ड होता है। Lower part of casing consist of screen, lower part में एक स्क्रीन होता है, मतलब छोटे छोटे छेद दिख रहा है ना, जिससे कि प्रोडक्ट हम लोगों को मिलेगा रिसीवर में, है ना, पाउडर बनने के बाद। तो नीचे में स्क्रीन लगा होता है, through which material can be pass and collected into the receiver, उससे क्या होगा, मटेरियल रिसीवर में आ जाएगा। नहीं समझे, चलिए फिर से समझाते हैं, कोई दिक्कत नहीं, अभी तक दिमाग इधर उधर था, ध्यान से सुनिएगा। मैं क्या बोल रहा हूँ, जो ये Hammer Mill है, ये इस टाइप का मिल है जिसमें कि मटेरियल को क्रश करके स्मॉलर पार्टिकल्स में कन्वर्ट कर दिया जाता है, ठीक है। इसका प्रिंसिपल क्या है, तो principle of impact between rapidly moving hammers, है ना, रैपिडली मूविंग हैमर्स के बीच में जो इंपैक्ट लगता है उस मटेरियल पर, जिससे वो टूट जाता है ना, वही चीजें बोल रहा है। और हैमर जो माउंटेड होता है किसके ऊपर, रोटर के ऊपर, है ना, जो रोटर है ना रोटेट करते रहता है, स्टेशनरी पाउडर मटेरियल निकलता है उससे, है ना, ये चीजें हैं आपका। और बात कर लेंगे पार्ट्स की, तो इट कंसिस्ट ऑफ, सबसे बाहर में क्या होगा, मेटल केसिंग होगा। देखिए ध्यान से पढ़िए, ध्यान से पढ़िएगा समझ में आएगा, है ना। तो मेटल केसिंग होता है, बाहर से क्या होता है, मेटल केसिंग होता है, बीच में क्या होता है, रोटेटिंग शाफ्ट होता है या फिर सेंट्रल शाफ्ट आप इसको बोल सकते हैं, है ना, जो कि रोटेट करते रहता है। इस प्रकार से एरो लगा दीजिएगा। और उसमें चार या चार से ज्यादा क्या लगा होता है, स्विंगिंग हैमर्स अटैच्ड होते हैं, चार से छह जनरली होता है। और लोअर पार्ट में स्क्रीन लगा होता है, और इसकी स्क्रीन मतलब क्या हुआ है, इस तरीके से आपका स्क्रीन है जिससे कि आपका प्रोडक्ट नीचे निकलते जाएगा इस छेद से, ठीक है, through which material can be collected into the receiver. Okay, इसके एक पार्ट्स को लिख दिए। अब कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग, किस प्रकार से ये काम करता है ना, किस प्रकार से ये काम करता है। कह रहा है it is basically a steel drum containing a vertical और हॉरिजॉन्टल रोटेटिंग शाफ्ट और drum on which hammers are mounted. Simple सी बात है, मैं पढ़ा चुका हूं। ये बेसिकली स्टील ड्रम, बाहर से ये स्टील का ड्रम होता है, मेटल ड्रम बने मैंने बताया था, कंटेनिंग अ वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल रोटेटिंग शाफ्ट। यहाँ पर वर्टिकल या तो हॉरिजॉन्टल रोटेटिंग शाफ्ट होता है, जिससे क्या होता है, on which hammers are mounted, जिससे क्या होता है, हैमर्स माउंटेड होते हैं, हैमर्स लगे होते हैं। और the hammers swing on the ends और fixed to the central rotor. एक तरफ से जो हैमर्स होता है फिक्स्ड होता है सेंट्रल रोटर से, और दूसरे तरफ से वो स्विंग कर रहा होता है, घूम रहा होता है, ठीक है। कह रहा है the rotor rotate at high speed inside the drum, और ड्रम के अंदर काफी तेजी से घूमता है, और जो घूमता है वो कब से कितना से घूमता है, 1000 से 2500 रिवोल्यूशन पर मिनट, समझ रहे हैं ना, 1000 से 2500 बार घूमेगा वो किसमें, आ, वो अंदर में। तो इसका स्पीड क्या होता है, हाई स्पीड पे यह काम करता है, जबकि जो बॉल, Ball mill है वो धीरे घूमता है, ठीक है, याद रखिएगा, ये हाई स्पीड पे काम करता है। तो कह रहा है the material is put into the hopper, जो मटेरियल है उसको होपर में डालते हैं, होपर समझ गए, जहां से फीड डालते हैं होपर। अरे भाई आटा चक्की के मशीन है ना, आ, गाना भी सुनेंगे आटा चक्की के मशीन, ऐसे कुछ गाना वाना भी था शायद। तो आटा चक्की का मशीन देखें, होपर लगा होता है जिसमें कि आटा गेहूं डालते हैं, है ना, तो वही होपर होता है। Which is connected to the drum, नीचे ड्रम से कनेक्टेड होता है जिसमें जाता है वो। And they are mainly operated at 1000 to 2500 revolution per minute for the reduction of large sized particle, है ना, लार्ज साइज पार्टिकल के लिए रिडक्शन करने का काम करता है, उसका साइज को कम करने का काम करता है। इसका एप्लीकेशन की बात करें, कहाँ इसका यूज करते हैं, तो it is used to grind various materials, अलग अलग मटेरियल को ग्राइंड करने के लिए, याद है ग्राइंडिंग या फिर कम्बिनेशन भी कहते थे, तो ग्राइंड करना एक तरीके से किसके लिए, शुगर या हर्बल मेडिसिन के लिए आपको काम आता है। या फिर एप्लीकेशन मतलब समझते हैं कब यूज करते हैं, किस चीज में यूज करते हैं। It can create powder mixture, powder mixture बनाना है तो उसके लिए भी यूज करते हैं। इजी डायग्राम मैंने आपको बता दिया, ये आपका हुपर है जिससे आप फीड डालेंगे, और ये क्या काम करता है, तो जब आपको फीड अंदर नहीं डालना होता है तो ये चीजें दी जाती हैं ताकि लॉक हो जाए, है ना। जब फीड डालना है तो इसको निकाल देंगे तो चला जाएगा, और ये घूमते रहता है। ये बीच में शाफ्ट है, ये माइलिंग चैम्बर है जहां माइलिंग हो रहा है। एक्चुअली माइलिंग बताया था ना, फिजिकल किसी प्रकार के मैकेनिकल मेथड से आप किसी का साइज रिड्यूस कर रहे हैं तो वो माइलिंग कहलाता है। और ये हैमर्स लगा हुआ है जो कि आपके रोटेटिंग शाफ्ट जो बीच में है सेंट्रल रोटेटिंग शाफ्ट, उससे माउंटेड है, और ये स्विंग कर रहा है, और नीचे स्क्रीन है, देखिए दिख रहा है ना, और उससे रिसीवर में प्रोडक्ट आ रहा है, ठीक है, समझ गए। ये इसके एप्लीकेशन थे। और इसके एडवांटेज क्या है, फायदे क्या है इस मशीन के यूज करने का, तो सारी चीजें आपको लॉन्ग क्वेश्चन में लिखना है, फिर मैं लास्ट में बताऊंगा कि एमसीक्यू क्या आता है। It is a rapid in action, काफी तेजी से काम करता है, and is able to grind various type of material, अलग अलग मटेरियल को ग्राइंड करने में एबल होता है। They are easy to install और ऑपरेट, आसानी से आप इंस्टॉल ऑपरेट कर सकते हैं, इसके लिए बहुत बड़े किसी टेक्नीशियन की जरूरत नहीं पड़ती है। जैसे D.Pharma वाले बच्चे जो भी इंडस्ट्री में काम करने जाते हैं वो एज ए टेक्नीशियन काम करते हैं, यानी कि मशीन को ऑपरेट करने का काम उन्हीं का होता है, ठीक है। There is a little chance of contamination of the product. Product के कंटामिनेशन होने का चांस बहुत कम है। क्यों? क्योंकि बाहर से मेटल की केसिंग लगी हुई है, पूरे अच्छे से क्लोज्ड है। The particle size of material can be easily controlled by the और speed also controlled by us. मतलब जो पार्टिकल है, पार्टिकल का साइज है उसको हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं उसकी स्पीड से। अगर स्पीड ज्यादा रहेगा तो ज्यादा टूटेगा, ज्यादा छोटा हो जाएगा, कम स्पीड में कम छोटा होगा, तो आप कंट्रोल कर सकते हैं उसके कारण। लो कॉस्ट ऑफ मेंटेनेंस, बहुत कम कॉस्ट है मेंटेनेंस का, और it is easy to manufacture, manufacturing इसमें आसान होता है, ठीक है। अब इसके डिसएडवांटेज की बात कर लेंगे तो आ, लगातार वो पत्थर से टकराते, पत्थर में बोल रहा हूँ, वो जो हैमर से टकराते रहेगा सब्सटेंस, तो क्या होगा, हीट बिल्डअप हो जाता है। Heat buildup during milling is more. आप ऐसे भी देख लीजिए, लगातार दो चार जगह पत्थर मारिएगा, कोई भी हथौड़ा मारिएगा तो वहाँ गर्म हो जाता है, तो वही हीट हो जाता है, जिससे क्या होता है कि प्रोडक्ट जो है वो डिग्रेडेशन हो सकता है, और उसमें डिग्रेडेशन होने लगता है, यानी कि उसका जो क्वालिटी है वो घटने लग जाता है। समटाइम्स स्क्रीन में गॉट गेट क्लॉग्ड, जो स्क्रीन है वो क्लॉग्ड हो जाएगा, मतलब बंद हो जाएगा, एक तरीके से जाम हो जाएगा, सही से प्रोडक्ट रिसीव नहीं हो पाएगा। They are not suitable for sticky, sticky जो चिपचिपा होता है या फाइब्रस होता है या हार्ड मटेरियल होता है उसके लिए ये सुटेबल नहीं होता है, तो इसका ये डिसएडवांटेज था, ठीक है। तो ये सारी चीजें मैंने आपको Hammer Mill को लेकर के पढ़ा दिया। अब एमसीक्यू कैसे पूछा जाता है वो समझिए। तो एमसीक्यू आपसे पूछ देगा, मैं बता रहा हूं ध्यान से सुनिएगा, कि साइज रिडक्शन को और क्या कहते हैं, तो कम्बिनेशन या फिर ग्राइंडिंग भी कहते हैं। माइलिंग क्या है, तो मैकेनिकल मीन्स के कारण, मैकेनिकल के मैकेनिकल किसी प्रकार की यांत्रिक विधि के कारण जो पार्टिकल का साइज को छोटा किया जाता है वो माइलिंग कहलाता है। फिर पूछ देगा कि साइज रिडक्शन के लिए फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में किसका यूज करते हैं, चारों में से कोई ऑप्शन मिल जाएगा तो टिक कर दीजिएगा, hammer mill, ball mill, fluid energy mill या डिसइंटीग्रेटर, ठीक है। फिर पूछ देगा Hammer Mill किस प्रिंसिपल पे काम करता है, तो प्रिंसिपल ऑफ इंपैक्ट है ना, किस पर, प्रिंसिपल ऑफ इंपैक्ट। जबकि Ball mill काम करता है principle of impact and attrition, दोनों पे। लेकिन एट्रिशन क्या होता है वो आगे समझेंगे नेक्स्ट लेक्चर में, आज Ball mill में नहीं पढ़ा रहा, ठीक है, उस लेक्चर को भी जरूर देखिएगा जो कल आएगी, ओके, समझ रहे हैं। इस प्रकार से फीड आता है जाता है, मतलब आराम से काम हो जाता है, घूमते रहता है। पार्ट्स आप देख लीजिए कि इसके ऊपर बाहर से मेटल केसिंग लगी होती है, बीच में सेंट्रल शाफ्ट होता है और सेंट्रल शाफ्ट में वो चार या चार से ज्यादा हैमर्स लगे होते हैं और सेंट्रल रोटेटिंग शाफ्ट की ओर से जो हैमर होता है वो पूरा अच्छे तरीके से फिक्स्ड होता है और एक तरफ से स्विंग करते रहता है, वो घूमते रहता है, जिससे क्या होता है, और स्क्रीनिंग लोअर साइड में क्या होता है, लोअर केसिंग में स्क्रीनिंग लगे होते हैं, स्क्रीनिंग से क्या होता है, प्रोडक्ट नीचे की ओर रिसीवर में आप कलेक्ट कर पाते हैं, ठीक है। ये सारी चीजें आपको होता है। इसका कंस्ट्रक्शन एंड वर्किंग हमने बता दिया। हाई स्पीड पर काम करता है, याद रखिएगा, जबकि Ball mill थोड़ा लो स्पीड पर काम करता है। और इसका रिवॉल्यूशन का स्पीड क्या होता है, एक हज़ार से पच्चीस सौ रिवॉल्यूशन पर मिनट। और इसके स्पीड के अकॉर्डिंग हम लोग मटेरियल को कर सकते हैं क्वालिटी, जैसे कि अगर छोटा चाहिए तो स्पीड बहुत ज़्यादा कर देंगे, अगर थोड़ा कम छोटा चाहिए तो स्पीड थोड़ा कम कर देंगे, ऐसा कुछ होता है। इसका एप्लीकेशन कहाँ यूज करते हैं, शुगर या हर्बल मेडिसिन के प्रोडक्शन में या तो पाउडर मिक्सचर बनाने में इसका यूज करते हैं। डायग्राम अच्छे से देख लीजिएगा, स्क्रीनशॉट लेकर के रख लीजिए और बच्चे अच्छे तरीके से आप इसके एडवांटेज और डिसएडवांटेज को देखिए। और चलिए अब जो बात करते हैं फ़र्स्ट ईयर के कोर्स की, तो जो फ़र्स्ट ईयर के कोर्स में आपको इसी प्रकार से पूरा फार्मास्यूटिक्स, फार्मास्यूटिकल केमिस्ट्री और एचएपी, कोग्नोसी, Social pharmacy सारी चीजें लाइव क्लासेस में अभी फिलहाल आपको पढ़ाया जा रहा है और एक सिलेबस को तीन बार से ज्यादा रिवाइज कराया जाएगा। मैं विश्वास दिलाता हूँ, गारंटी देता हूँ, ऐसा हर बार करते हैं, इस बार भी करेंगे। रिकॉर्डेड लेक्चर, जैसे आप कंटेंट कोर्स परचेज करेंगे आपको पूरा सिलेबस का एकदम मस्त रिकॉर्डेड लेक्चर मिल जाएगा। फिर लाइव क्लासेस भी डेली एक घंटे की दी जा रही है। ई बुक पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा, चैप्टर वाइज एक्सरसाइज मिल जाएगा, जिससे कि सारे चैप्टर के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सॉल्व कर पाएंगे। चैप्टर वाइज टेस्ट मिल जाएगा, लाइव चैट की फैसिलिटी मिल जाएगी, बाइलिंगुअली आपको पढ़ाया जाएगा, जैसे यहाँ पर हिंदी इंग्लिश मिलाकर हम समझा रहे हैं, कंटेंट इंग्लिश में रहेगा, समझाएंगे हिंदी में। और एग्जिट एग्जाम के लिए प्रॉपर गाइडेंस यहीं से शुरू कर देंगे, ताकि आपको किसी अलग प्रकार के कोर्स में अभी फिलहाल ज्वाइन ना होना पड़े एग्जिट एग्जाम के लिए। और प्ले स्टोर पर आपको Udit Pharmacy जाना है और सर्च करना है, और जैसे सर्च करेंगे तो ऐप आ जाएगा, इंस्टॉल कीजिए, नाम ईमेल आईडी डाल के लॉगिन कर लीजिएगा। लॉगिन करने के बाद स्टोर वाले सेक्शन में आइए और स्टोर वाले सेक्शन में आपको अलग अलग कोर्सेज दिख जाएंगे। जो कोर्स चाहिए उस कोर्स को परचेज कर लीजिए और बहुत मिनिमम कॉस्ट है, चौदह सौ निन्यानवे रुपये में पूरे साल भर की वैलिडिटी के साथ आपको तैयारी कराई जा रही है। और भी किसी प्रकार का कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो आप इस नंबर पर कॉल कर लीजिएगा, सुबह आठ लेकर के शाम के छह बजे तक, ठीक है। चलिए, और आप हमारा hard material, hard copy material यानी कि किताब चाहते हैं जो हमारे द्वारा बनाया गया एकदम इंपॉर्टेंट, जिससे एट्टी परसेंट से ज्यादा क्वेश्चन एग्जाम में आते हैं, वो भी मंगवा सकते हैं इसी ऐप से। और जो वीडियो देख रहे हैं, यहाँ तक देख रहे हैं, यानी आप जेन्युइन स्टूडेंट हैं, तो आपका एक प्यारा सा कमेंट मुझे बहुत मोटिवेट करेगा। तो यदि आपको सारी चीजें समझ में आई तो जरूर इस वीडियो के नीचे एक प्यारा सा कमेंट करिए और कल के वीडियो को भी बिल्कुल देखना नहीं भूलिएगा, जिसमें मैं पूरा Ball mill अच्छे से कंसेप्ट क्लियर करूंगा, ठीक है। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। Okay, bye bye.